नमस्कार दोस्तों, Dharmis Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम चावल के पापड़ बनाएँगे और इसे हम परफेक्ट मेजरमेंट के साथ बनाएँगे तो ये सबके लिए बनाना बहुत ही आसान रहेगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं बनाना चावल के पापड़।
तो चावल के पापड़ मतलब खिचिया पापड़ बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर आधा किलो चावल का आटा लिया है। तो चावल के आटे को पहले हमें मेज़रमेंट करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पर एक छोटा सा पतीला लिया है। तो इसमें हम सारा चावल का आटा डाल देंगे ताकि हमें बाद में पता चले कि हमें पानी कितना लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि पतीला भर गया है। तो एक छोटा सा पतीला जितना चावल का आटा है। तो अब इस चावल के आटे को हम एक बार छान लेंगे। तो यहाँ पर हमने चावल के आटे को छान लिया है। अब खिचिया पापड़ बनाने के लिए सबसे जो मेन इंग्रेडिएंट है, वो है पापड़ खार। मतलब ये बेकिंग सोडा या फिर मीठा सोडा नहीं है, ये स्पेशली पापड़ बनाने के लिए ही मिलता है और ये आपको कोई भी किराना स्टोर में मिल जाएगा और इसे पापड़ खार ही कहते हैं। और ये वज़न में काफ़ी हल्का होता है। मैंने जो ये पापड़ खार लिया है, ये सौ ग्राम है और दस रुपये का मैंने लिया था। तो यहाँ पर हमने चावल का आटा आधा किलो लिया है तो हमें दस ग्राम पापड़ खार लेना होगा। और मैं यहाँ पे सेंधा नमक यूज़ कर रही हूँ तो मैंने यहाँ पर बीस ग्राम सेंधा नमक लिया है। अगर आप टाटा नमक या और कोई भी नमक यूज़ करते हो तो आपको दस ग्राम नमक लेना होगा। अब हमने जिस पतीले में चावल का आटा लिया था, उसी पतीला भरकर हमें डेढ़ पतीला पानी लेना होगा। मतलब जितना हमने चावल का आटा लिया है, उससे डेढ़ गुना पानी लेना होगा। अब इस पानी में हम सभी सामग्री ऐड करेंगे। तो नमक ऐड करेंगे, एक टेबलस्पून मिर्ची की पेस्ट ऐड करेंगे, एक टीस्पून जीरा, एक टीस्पून अजवाइन, दो टीस्पून सफ़ेद वाले तिल ऐड करेंगे। अब इसे हम गैस पर चढ़ाएँगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाएँगे और सबसे आखिर में हम पापड़ खार भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अब इसे हम ढक्कन लगा देंगे ताकि जल्दी से उबाल आ जाए और जब तक हमारा पानी उबल रहा है तब तक हम बाकी की तैयारी करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर Oddy Ecobake non stick liners लिए हैं और इसका हम बेकिंग और कुकिंग दोनों में यूज़ कर सकते हैं। और एयर फ्रायर करने के लिए और स्टीम करने के लिए ये बहुत ही यूज़फुल है क्योंकि इसमें इस तरह के छेद दिए गए हैं तो स्टीम करने के लिए बहुत ही आसानी रहेगी।
और ये ग्रीस प्रूफ है और इसका हम रीयूज़ भी कर सकते हैं। तो ये हमारे लिए बहुत ही यूज़फुल है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप चाहे तो आसानी से ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने इस तरह की एक छलनी ली है, इसमें हम Oddy Ecobake nonstick liner लगा देंगे। तो इस तरह से हमने छलनी को रेडी कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा पानी भी अच्छे से उबल गया है। तो यहाँ पर हम गैस बंद कर देंगे और गैस बंद करने के बाद हमने जो छान कर चावल का आटा रखा था वो सब ऐड कर देंगे। तो एक साथ हम सारा आटा ऐड करेंगे और बेलन की सहायता से अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर हम कभी भी थोड़ा थोड़ा करके आटा ऐड नहीं करेंगे, नहीं तो लम्स बनने के चांसेस रहेंगे। और अगर चावल के आटे के लम्स बनेंगे तो पापड़ बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। तो ये स्टेप बहुत ही ज़रूरी है, इसे हमें फटाफट करना है और एक साथ चावल का आटा ऐड करने के बाद इसे फटाफट मिलाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि चावल का आटा पानी के साथ अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैंने यहाँ पर इस तरह का प्लास्टिक लिया है, मतलब ये पॉलीथीन वाला प्लास्टिक नहीं है। और पॉलीथीन बैंड होने के बाद बहुत सारी शॉप में इस तरह की प्लास्टिक बैग मिलती है, तो इसको मैं संभाल के रखती हूँ। और स्पेशली पापड़ के आटे को मसलने के लिए ये बहुत ही काम आता है। तो जो गर्मा गर्म आटा है उसे हम इस पर निकाल लेंगे और मैं जिस तरह से दिखा रही हूँ उसी तरह से इसे अच्छे से मसलेंगे। तो इसे अच्छे से मसलना बहुत ही ज़रूरी है और चार से पाँच मिनट के लिए हमें इसे मसलना होगा। और चावल का जो आटा है वो काफ़ी गर्म है, तो इस तरह से मसलेंगे तो गर्म नहीं लगेगा और हम इसे आसानी से मसल पाएंगे। और जब हम खिचिया पापड़ बनाते हैं तब इसे गर्म गर्म ही मसलना होता है। तो या तो आप जो मोटा वाला प्लास्टिक आता है उसका यूज़ कर सकते हो या फिर इस तरह की जो बैग आती है इसका यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने आटे को अच्छे से मसल लिया है। अब हाथ में थोड़ा सा तेल स्प्रेड करेंगे और आटे की बड़ी सी लुई लेंगे और बीच में इस तरह से छेद करेंगे और हमने जो Oddy Ecobake लाइनर्स लगाए थे उसमें इसे निकालते जाएंगे। तो हमें यहाँ पर डोनट की तरफ बनाना है। तो अब जो हमारा ये आटा है हमें इसे दोबारा स्टीम करना होगा। तो जिसमें हमने आटा मिलाया था उसी में मैंने पर्याप्त पानी ले लिया है और गर्म करने के लिए रख दिया था। तो अब उसी के ऊपर हम ये छलनी रख देंगे और ढक्कन लगा देंगे और इसे 25 से 30 मिनट के लिए स्टीम करेंगे। और पानी हम पर्याप्त रखेंगे क्योंकि हमें इसे ज़्यादा टाइम तक स्टीम करना होगा। तो आधे घंटे के बाद हम ढक्कन निकाल लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा जो चावल का आटा है वो बहुत ही अच्छे से स्टीम हो गया है। अब इसे हम बाहर निकाल लेंगे।
तो चावल का आटा है वो अच्छे से स्टीम होना चाहिए, नहीं तो पापड़ बनने के बाद जब वो सूखते हैं तब वो फटने लगते हैं। अब फिर से हम उसे दोबारा वही प्लास्टिक पर निकाल लेंगे और जो Ecobake पेपर लगाया था वो निकाल लेंगे। अब पहले जैसे हमने किया था उसी तरह हम इसे अच्छे से मसलेंगे। तो इसे अच्छे से मसलना ज़रूरी है। अगर हम नहीं मसलेंगे तो जब हम पापड़ सुखाने के लिए रखेंगे तब उसमें क्रैक्स आ जाएगी और पापड़ अच्छे नहीं बनेंगे। तो यहाँ पर हम इस आटे को अच्छे से मसलेंगे और मसल मसल कर इसे चिकना करेंगे और मसलने के बाद हमारा ये पापड़ बनाने के लिए खिच्चू रेडी है। और पतीले में मैंने थोड़ा सा तेल लगा दिया था तो इसमें हम ये खिच्चू निकाल लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अभी खिच्चू काफ़ी गर्म है। तो ये जो पूरा प्रोसेस है वो गर्म गर्म खिच्चू के साथ ही हमें करना है। अब इसे हम ढक्कन लगा देंगे ताकि जो खिच्चू है वो गर्म रहे। अब हाथ में हम थोड़ा सा तेल स्प्रेड करेंगे और थोड़ा सा खिच्चू लेंगे और इस तरह से पेड़े बना लेंगे और चकले पर थोड़ा सा तेल स्प्रेड करेंगे। तो मेरा जो ये चकला है वो स्टील का है, लेकिन उस पर मैंने जो रंगोली वाला स्टिकर आता है वो लगा दिया है ताकि जब भी मैं पापड़ बनाऊँ तो मुझे बार बार प्लास्टिक लगाना ना पड़े। अब मैं जिस तरह से दिखा रही हूँ उसी तरह से हम पापड़ बेल करके तैयार करेंगे। तो अगर आपको सिर्फ पापड़ को रोस्ट करना है तो आप इसे पतला बेल करके तैयार करें और अगर आपको सिर्फ इसे फ्राई करके खाना हो तो थोड़ा सा मोटा रखें। तो हम ज़्यादातर ये खिचिया पापड़ को रोस्ट करके ही खाते हैं, तो मैंने यहाँ पर इसे पतला बेला है। तो इसे हम प्लास्टिक पर रखते जाएंगे। तो समान विधि से हम सभी पापड़ बना करके तैयार करेंगे। तो अगर आप अकेले ही पापड़ बनाने वाले हो तो एक बार में आधा किलो से ज़्यादा पापड़ ना बनाए, क्योंकि थोड़ी देर के बाद ये बहुत बोरिंग लगता है। अगर हम आधा किलो का पापड़ बनाएंगे तो ये फटाफट बन जाता है और हम बोर भी नहीं होते। और अगर कोई हेल्प करने वाला हो तो आप ज़्यादा पापड़ एक साथ बना सकते हैं। और दोस्तों, अभी तक आपने Dharmis Kitchen को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर दीजिएगा ताकि ऐसी ही आसान सी रेसिपी आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो यहाँ पर मैंने सभी पापड़ बना लिए हैं। तो जितना हमने आटा लिया था हम 40 से 45 पापड़ बना सकते हैं और बनाते बनाते हम कितना खिच्चू खा जाते हैं उसके ऊपर भी डिपेंड रहता है। तो पापड़ को मैंने पूरी रात पंखे के नीचे ही सुखाया था और दूसरे दिन मैंने इसे बालकनी में धूप में रख दिया था। तो दो दिन में मेरे पापड़ अच्छे से सूख गए थे और सूखने के बाद हम इसे साफ़ कपड़े से पोंछ लेंगे ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा तेल लगा होगा वो सब निकल जाएगा। तो यहाँ पर मेरे पापड़ रेडी हैं। देखा ना दोस्तों, चावल के पापड़ मतलब खिचिया पापड़ बनाना कितना आसान है।
तो आप इस पापड़ को एयरटाइट कंटेनर में भरकर पूरे साल के लिए स्टोर कर सकते हो। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। अब आप इस पापड़ को चाहे तो रोस्ट करके खा सकते हो। तो रोस्ट करने के बाद भी आप देख सकते हो कि हमारे पापड़ बहुत ही अच्छे बने हैं और आप चाहे तो इसे फ्राई करके भी खा सकते हो। तो फ्राई करने के बाद आप देख सकते हो कि पापड़ की साइज़ डबल हो गई है। तो दोस्तों, आज की आसान सी रेसिपी आपको कैसी लगी वो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मैं धर्मी फिर मिलूँगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ।